हेलो फ्रेंड्स, तो फाइनली थर्ड ऑफ जुलाई को CBIC की प्रेस रिलीज़ आई है, जिसके बाद I hope कोई भी डाउट आपको नहीं रहेगा किसी भी रिटर्न की लेट फीस को लेकर के। तो चलिए जल्दी से हम देख लेते हैं क्या लिखा है उस प्रेस रिलीज़ में। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स एंड अलर्ट्स आपको मिलते रहें। तो दोस्तों CBIC के ट्विटर हैंडल पर ये मैं आपके लिए ओपन कर चुकी हूँ GSTR3B को लेकर एक प्रेस नोट। तो इस प्रेस नोट की जो हेडिंग है late fee capped at rupees five hundred for each GSTR3B return. तो जा सभी नोटिफिकेशंस है, सभी प्रेस रिलीज़ हैं, कोई भी आपके पास इंफॉर्मेशन आई है वो केवल और केवल GSTR3B की लेट फीस को लेकर के आ रही है। तो काफ़ी सारी जो क्वेरीज बीच बीच में आ रही हैं GSTR4 को लेकर के, GSTR1 को लेकर के, तो I hope अब आपके डाउट्स क्लियर हो गए हैं कि किसी दूसरी रिटर्न से रिलेटेड जो कोई वेवर है उसकी अनाउंसमेंट कहीं भी नहीं हो रही है, केवल और केवल GSTR3B की लेट फीस को लेकर ही अभी गवर्नमेंट की तरफ से रिलीफ दिया गया है। तो इसमें क्या लिखा गया है, कौन से डाउट्स हैं जो क्लियर हो गए हैं, चलिए एक बार हम प्रेस नोट को देख लेते हैं। In a major relief to GST taxpayer, the government has decided to cap the maximum late fee for Form GSTR3B at rupees 500 per return for the tax period July 17 to July 20, subject to the condition that such GSTR3B return being filed before September 20. तो यहाँ पे जो मैक्सिमम कैपिंग लगी है वो 500 पर रिटर्न पर लगी है, 500 पर मंथ नहीं है, यहाँ पे 500 पर रिटर्न है। तो ये जो डाउट है ये आपका मेजर डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया है। A notification has been issued to provide for nil late fee if there is no tax liability, and if there is any tax liability then maximum late fee of rupees 500 per return would be applicable to such GSTR3B return filed up to 2020, September 2020. तो आपकी nil अगर रिटर्न है, nil tax liability है, कोई ट्रांजैक्शन नहीं है उस पीरियड में, केवल और केवल परचेजेस है या फिर एग्जाम्प्ट सप्लाई है, तो ऐसे केस में आपकी लेट फी ज़ीरो रहेगी। काफ़ी सारी क्वेरीज आ रही हैं कि लेट फ़ी जो है पोर्टल हमारी लगा करके दिखा रहा है, तो आपको बता दूं कि पोर्टल अपडेट हो चुका है। अब आपकी जो भी लेट फ़ीस लग रही थी आप दोबारा से चेक कीजिए। अब जो मैक्सिमम आपकी लेट फ़ी लगेगी वो 500 पर रिटर्न ही लगेगी, तो वो भी सिर्फ उन्हीं केसेस में लगाई जा रही है जहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी बनती है। तो जहाँ पे आपकी निल टैक्स लाइबिलिटी है वहाँ पे आपकी लेट फीस ज़ीरो रहेगी।
Various representations were received to give further relief in late fee charge for the tax period of May to July 20. तो दोस्तों फरवरी से लेकर के अप्रैल तक की आपकी जो डेट्स हैं वो आ गई थी स्पेसिफाइड डेट्स की। अगर आप इन दी गई डेट्स तक अपनी थ्री बी फाइल कर दोगे तो आपकी लेट फ़ी को वेव ऑफ किया गया था। अप टू फाइव करोड़ के लिए तो आगे की जो डेट्स हैं वो भी आ गई थी जुलाई तक की। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई गई है कि जो मई से लेकर के जुलाई की लेट फ़ी वेवर के लिए भी काफ़ी सारी रिप्रेजेंटेशन रिसीव हुई थी सीबीआईसी को in addition to earlier provided relief for February to April, क्योंकि जो स्पेसिफाइड डेट आई थी वो फरवरी से लेकर के अप्रैल तक की आई थी। जैसे कि फरवरी अगर आपका टर्नओवर अप टू फाइव करोड़ है तो फरवरी की रिटर्न अगर आप तीस जून तक फाइल कर देते हैं तो कोई लेट फीस नहीं है। अगर आपका मोर देन फाइव करोड़ है तो फरवरी, मार्च और अप्रैल के लिए आपकी डेट्स आई थी चौबीस जून की। अगर आप चौबीस जून तक फरवरी, मार्च और अप्रैल की थ्री बी फाइल कर दोगे तो कोई लेट फीस नहीं है। तो काफ़ी सारी रिप्रेजेंटेशन रिसीव हुई थी मई, जून, जुलाई को लेकर के कि आप इन तीन महीने के लिए भी जो है थोड़ा वेवर दीजिए। In addition to earlier provided for February to April and relief provided for cleaning up past pendency of return from July 17 to January 20. और काफ़ी सारी रिप्रेजेंटेशन रिसीव हुई थी कि जुलाई 17 से जनवरी 2020 तक जो पेंडिंग रह गई हैं रिटर्न उनसे रिलेटेड भी रिलीफ दिया जाए। तो also a uniform late fee is simpler in design and easier to implement on automated common portal, so late fee is capped at only 500 per return. तो इसको चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक यूनिफॉर्म जो है यहाँ पे प्रोसीजर फॉलो किया गया है। 500 पर रिटर्न आपकी लेट फ़ी लगा दी गई है जुलाई 17 से लेकर जो आपका जुलाई 2020 है। और जो आपने इस इम्प्लीमेंटेशन से पहले जो ये चेंजेस आए हैं उनसे पहले आपने अगर लेट फ़ी पे कर दी है तो उसका क्रेडिट आपको दोबारा दिया जा रहा है। लेकिन काफ़ी सारे लोग इसको मिसअंडरस्टूड कर रहे हैं कि शायद जुलाई 17 से हमारी लेट फ़ीस को वापस किया जाएगा, तो ऐसा नहीं है। जुलाई 17 से आपकी लेट फ़ीस को वापस नहीं किया जाएगा। अभी जो आपकी रिसेंटली जो पोर्टल पर चेंजेस हुए हैं उनकी वजह से जिन्होंने लेट फ़ी पे की है केवल और केवल उन्हीं की लेट फ़ीस को वापस किया जा रहा है। तो ये थी काफ़ी इंपॉर्टेंट सी information. Thank you for watching.